नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel Examstore. तो फ्रेंड, एक बहुत बड़ी न्यूज़ आ रही है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ सब कुछ क्लियर करने के बाद भी जब आपको नियुक्ति पत्र नहीं दी जाती है तो बहुत ही दुख होता है। तो बात करते हैं यहाँ कामनी जी को। जी हाँ दोस्तों, ये दो बच्चों की माँ है और 18 जनवरी से लगातार जो है ये जो है स्टेशन पे धरना दे रही हैं और इनके दो छोटे छोटे बच्चे भी हैं और ये स्टेशन पे ही रात गुजारती भी हैं। जी हाँ दोस्तों, तो हम लोग बात करते हैं बिहार नियुक्ति पत्र के लिए धरना दे रही टीईटी अभ्यर्थी स्टेशन पे रात गुजार रही हैं महिलाएँ। क्यों गुजार रही हैं फ्रेंड? तो इन लोगों का क्या डिमांड है कि नियुक्ति पत्र देने में सरकार क्यों कर रही है विलंब। नियुक्ति पत्र देने की मांग को लेकर जितने भी लोग जो है मेरिट लिस्ट में हैं वो लोग शामिल अभ्यर्थी 18 जनवरी से धरना दे रहे हैं। तो चलिए इस वीडियो को हम लोग विस्तार से जान लेते हैं फ्रेंड। तो अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले जाकर चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मैं कोई भी लेटेस्ट वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेट्स चेक इट. तो फ्रेंड, जैसा कि देख पा रहे हैं, 30 साल की कामिनी कुमारी के लिए पिछले पाँच दिन से रात का ठिकाना पटना जंक्शन का प्लेटफॉर्म है और दिन भर वह जंक्शन से करीब तीन किलोमीटर दूर गर्दनी बाग में धरना देती हैं। तो फ्रेंड, यहाँ देख सकते हैं 30 साल की उम्र में जो है कामिनी कुमारी पिछले पाँच दिनों से और रात का ठिकाना जो उनका पटना जंक्शन का प्लेटफॉर्म है और इनके दो छोटे छोटे बच्चे भी हैं और ये लगातार धरना दे रही हैं। कामिनी 18 जनवरी को ही मुजफ्फरपुर से आई हैं और तब से पटना में ही हैं। उन्होंने गांव कनेक्शन को बताया, मेरे दो बच्चे हैं, दोनों को घर पर छोड़कर यहाँ रह रहे हैं। पुलिस ने सुबह 10 बजे से शाम 4 बजे तक ही धरने पर बैठने की इजाज़त दी है, यानी मॉर्निंग में 10 बजे से लेके इवनिंग में 4 बजे तक ही बैठने की इजाज़त दी है। इसलिए शाम को पटना जंक्शन पर चले जाते हैं और रात में प्लेटफॉर्म पर ही सोते हैं। इसके बाद ये रात में कहाँ चली जाती हैं? पटना जंक्शन पर, और वहीं पे सोती हैं और सुबह में फिर गर्दनी बाग आ जाते हैं। Kamini Bihar teacher eligibility test यानी BTET central teacher eligibility test CTET उत्तीर्ण कर नियुक्ति पत्र की राह देख रहे हजारों अभ्यर्थियों में से एक हैं, जो बिहार सरकार की तरफ से शुरू की गई प्रारंभिक प्राइमरी शिक्षक नियोजन प्रक्रिया से गुजर चुके हैं और नियोजन प्रक्रिया में पास कर चुके अभ्यर्थियों की मेरिट लिस्ट भी जारी हो चुकी है, लेकिन अब सरकार काउंसलिंग कर उन्हें नियुक्ति पत्र नहीं दे रही है। तो फ्रेंड, इसी के लिए जो लगातार धरना दी जा रही है कि नियुक्ति पत्र देने में सरकार इतना क्यों विलंब कर रही है। बिहार सरकार ने साल 2019 में चौरानवे हज़ार प्राथमिक शिक्षकों की नियुक्ति का फैसला लिया था और पिछले साल इन पदों को भरने की प्रक्रिया शुरू की थी, जो इस साल जनवरी के पहले हफ्ते में खत्म हो चुकी है। प्राथमिक शिक्षकों की नौकरी के इच्छुक अभ्यर्थियों के लिए संबंधित राज्यों में होने वाली टीईटी परीक्षा या सीटेट की परीक्षा उत्तीर्ण करना अनिवार्य है।
45 प्रतिशत अंकों के साथ माध्यमिक परीक्षा उत्तीर्ण, स्नातक आर्ट एवं साइंस या बीएड बैचलर इन एजुकेशन कर चुके लोग इस परीक्षा की पात्रता रखते हैं। जब सरकार प्राथमिक शिक्षकों की नियुक्ति के लिए वैकेंसी निकालती है तो टीईटी की परीक्षा ली जाती है। ध्यान दे रहे इन अभ्यर्थियों का धरना दे रहे इन अभ्यर्थियों का आरोप है कि काउंसलिंग कर नियुक्ति पत्र देने में सरकार विलंब कर रही है। यानी देख रहे हैं फ्रेंड, लगातार जो है जो है नियुक्ति पत्र देने में सरकार विलंब कर रही है। नियुक्ति पत्र देने की मांग पर मेरिट लिस्ट में शामिल अभ्यर्थी 18 जनवरी से धरना दे रहे हैं। इस धरने में महिलाएँ भी शामिल हैं। कई महिलाएँ तो बच्चों को साथ लेकर धरना देने आई हुई हैं। कामनी भी धरना देने वाली महिलाओं में से एक है और कामनी के लिए ये नौकरी काफ़ी मायने रखती है फ्रेंड। दरअसल जब 10 साल पहले कामनी की शादी हुई थी तो वह मैट्रिक पास थी। शादी कर ससुराल आई तो उन्होंने आगे पढ़ने की इच्छा जताई। उनकी ससुराल वाले इसके लिए तैयार हो गए। वह कहती हैं, मैं आगे भी पढ़ना चाहती थी। सास ससुर ये बात बताई तो उन्होंने मुझे आगे भी पढ़ने का फैसला लिया था। तो कामनी जी ने देख रही कितना संघर्ष किया अपने पढ़ाई के लिए। उन्होंने अपने सास ससुर से भी पूछा है, अपने हस्बैंड से भी पूछा है। पति ने भी मुझे पढ़ाई जारी रखने में मदद की, वे काम करने के लिए बाहर भी नहीं गए। यानी इनके जो हस्बैंड है वो काम करने के लिए बाहर नहीं गए और इन्होंने इनके पढ़ाई में पूरा सपोर्ट किया है। गांव में ही खेती बाड़ी की और कुछ काम धाम किया ताकि मुझे पढ़ाई में कोई दिक्कत ना हो, लेकिन अब तक नौकरी नहीं लगने से घर में सब लोग तनाव में हैं। मैं खुद परेशान हूँ कि घर परिवार कैसे चलेगा, नौकरी नहीं मिलेगी दो बच्चों की परवरिश कैसे करूँगी। ये कामनी जी यहाँ लगातार कह रही हैं कि नौकरी नहीं मिलेगा तो दो बच्चों की परवरिश मैं कैसे करूँगी। कामनी देवी के साथ आधा दर्जन महिलाएँ और भी हैं जो प्लेटफार्म पर रात गुजारती हैं। रात में प्लेटफार्म पर सोने में डर लगता है, फिर सर्दी भी अधिक है तो नींद भी नहीं आती है, लेकिन क्या करेंगे, हमारी मजबूरी है, उन्होंने कहा। ये देख सकते हैं कामनी देवी जी की फ़ोटो है फ्रेंड, और लगातार संघर्ष कर रही हैं। बिहार में प्राथमिक शिक्षकों के तीन लाख पद खाली हैं, तो बिहार समेत देश के अन्य राज्यों में प्राथमिक शिक्षकों की भारी कमी है। पंजाब के एक आरटीआई कार्यकर्ता ने इसकी जानकारी मांगी तो पता चला कि पूरे भारत में प्राथमिक शिक्षकों के 10 लाख से अधिक पद खाली हैं। इनमें से अकेले बिहार में तीन लाख पद खाली है। बिहार में बयालीस हज़ार छः सौ छः प्राथमिक और अट्ठाईस हज़ार छः सौ अड़तीस माध्यमिक विद्यालय हैं।
प्राथमिक शिक्षकों की आखिरी नियुक्ति साल 2015 में की गई थी। इसके करीब चार साल बाद दोबारा नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू हुई, लेकिन ये प्रक्रियाएँ एक बार फिर अधर में लटकती हुई दिख रही हैं। स्कूलों में शिक्षकों की कमी के चलते बिहार में शिक्षा पर भी असर पड़ रहा है। पिछले साल फरवरी में पटना हाईकोर्ट ने एक मामले की सुनवाई करते हुए बिहार की शिक्षा व्यवस्था पर चिंता जाहिर की थी। कोर्ट ने कहा था कि बिहार की शिक्षा व्यवस्था युवा पीढ़ी को बर्बाद कर रही है और इसमें तभी सुधार आएगा जब सभी सरकारी अधिकारी अपने बच्चों को सरकारी स्कूल में भेजना शुरू करेंगे। तो फ्रेंड, ये बहुत अच्छी पहल थी, पर लोगों ने देखा कि कि इसमें बच्चों को भेजने के लिए बहुत ही परेशान होने लगे, नहीं किसी ने भेजा फ्रेंड, लेकिन ये पहल काफ़ी अच्छी थी। मनोज कुमार उन अभ्यर्थियों में से एक है जिन्होंने टीटी पास कर लिया है और अब नियुक्ति पत्र का इंतजार कर रहे हैं। उन्होंने गांव कनेक्शन से कहा, प्राथमिक शिक्षकों से इतना ज़्यादा पद रिक्त होने के बावजूद बिहार सरकार इन पदों पर कोई नियुक्ति नहीं कर रही है, जबकि बिहार में शिक्षक की नौकरी करने के इच्छुक युवा लाखों में होंगे। साल 2019 से बहाली की प्रक्रिया शुरू हुई थी, लेकिन सरकार समय बढ़ाती रही। हम लोग आवेदन कर हम लोग आवेदन पर आवेदन करते रहे, करीब दो साल लग गए मेरिट लिस्ट निकालने में, लेकिन अब फिर सरकार टाल मटोल कर रही है। हम चाहते हैं कि सरकार कैंप लगाकर बहाली करे और नियुक्ति पत्र दे दे, इसके बाद वह दस्तावेजों का सत्यापन करती रहे, उन्होंने कहा। राजेश रोशन मधुबनी से यहाँ धरना देने आए हैं। उन्होंने कहा कि पाँच दिन से हम लोग धरने पर बैठे हैं, सरकार तक हमारी आवाज़ पहुँच रही है कि नहीं हमें नहीं मालूम। हमारी सिर्फ इतनी मांग है कि जल्द से जल्द काउंसलिंग कर हमें नियुक्ति पत्र सौंप दिया जाए ताकि हम लोग बच्चों को शिक्षा दे सके। राजेश रोशन शिक्षक बनना चाहते हैं और इसलिए उन्होंने शिक्षा में स्नातक बीएड किया है और जब वैकेंसी निकली तो टीईटी भी दिया है। वह कहते हैं, मैं गरीब किसान परिवार से आता हूँ, मेरे पिता ने कर्ज लेकर मुझे बीएड कराया, मैंने पटना में रह के पढ़ाई की, उसका खर्च अलग हुआ, लेकिन अब तक मुझे नौकरी नहीं मिली है। तो देख रहे हैं फ्रेंड, कितने स्टूडेंट लगातार परेशान हैं कि उनके पिताजी कर्ज लेके इनको बीएड कराए हैं, इसलिए काफ़ी परेशान, इनको टीचर भी बनना है और ये काफ़ी अच्छा पढ़ा भी सकते हैं। इन सभी अभ्यर्थियों का कहना है कि वे शिक्षा विभाग में कई दफ़ा जा चुके हैं, लेकिन शिक्षा विभाग नियुक्ति पत्र को लेकर कोई जवाब नहीं दे रहा है। गांव कनेक्शन ने इस संबंध में शिक्षा मंत्री अशोक चौधरी को फ़ोन किया, लेकिन उन्होंने फ़ोन नहीं उठाया। हालांकि मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक शुक्रवार को टीईटी अभ्यर्थियों के प्रतिनिधिमंडल ने प्राथमिक शिक्षा निदेशक रंजीत कुमार से मुलाकात की। इस मुलाकात में रंजीत कुमार ने 25 से 27 जनवरी के बीच नियुक्ति की दिशा में सकारात्मक पहल करने का आश्वासन दिया है।
इस बीच अभ्यर्थियों ने कहा कि जब तक काउंसलिंग और नियुक्ति पत्र वितरण की प्रक्रिया शुरू करने की तारीख तय कर ये काम शुरू नहीं होता, तब तक वे धरना जारी रखेंगे। तो फ्रेंड, यहाँ देख रहे हैं लगातार जो धरना दिया जा रहा है। बिहार के अलग अलग जिलों में पटना में इकट्ठा हुए शिक्षक अभ्यर्थी पहले भी धरना दे चुके हैं। टीईटी अभ्यर्थी नियुक्ति की मांग पर धरने पर बैठे टीईटी अभ्यर्थियों पर 19 जनवरी को पुलिस ने लाठीचार्ज किया था, जिसमें एक दर्जन से ज़्यादा अभ्यर्थी जख्मी हो गए थे। अभ्यर्थियों का आरोप था कि धरना प्रदर्शन के लिए उन्हें पुलिस से इजाज़त मिली हुई थी, इसके बावजूद उन पर दमनात्मक कार्रवाई की गई। पूर्व उप मुख्यमंत्री और नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने पुलिसिया कार्रवाई की निंदा की थी। ये पहली बार नहीं है कि टीईटी अभ्यर्थी नियुक्ति की मांग पर धरने पर बैठे हुए हैं और दो साल पहले भी इन अभ्यर्थियों ने प्रदर्शन किया था, उस वक्त भी पुलिस ने उन पर लाठियां बरसाई थी। तो फ्रेंड, ये देख रहे हैं अपने हक की मांग कर रहे हैं, लेकिन फिर भी पुलिस इन पर लाठी बरसाई जा रही है। टीईटी अभ्यर्थी इंद्रजीत कुमार कहते हैं कि बिना धरना प्रदर्शन के सरकार कोई कदम नहीं उठाती। पिछले दो तीन साल में हम लोग नियुक्ति की मांग पर कई बार प्रदर्शन कर चुके हैं, लेकिन सरकार चुप्पी साधे बैठी है। बच्चे पूछ रहे हैं नौकरी कब करेंगे। शिक्षक की नौकरी के इंतजार में पटना शहर के करीब 30 किलोमीटर दूर फतेहपुर के रहने वाले राहुल कुमार 40 साल के हो गए हैं। मैं अब तक बेरोजगार भटक रहा हूँ, कमाई का कोई और जरिया नहीं है जिससे दो पैसे कमा सकूँ। राहुल के दो बच्चे हैं, बेटे की उम्र 12 साल और बेटी की उम्र 8 साल है। राहुल कभी गांव में रहकर तो कभी पटना आकर काम कर लेते हैं, तो उससे बच्चों की पढ़ाई लिखाई और घर का खर्च किसी तरह चल पाता है। काम के मामले में उनके पास विकल्प नहीं है क्योंकि वह ज़रूरतमंद है। वह कहते हैं जो काम मिलता है कर लेता हूँ, कंस्ट्रक्शन साइट पर ईंट बालू ढोने का काम मिलता है तो वह भी करना पड़ता है। तो कितनी संघर्ष कर रहे हैं यहाँ पे देख सकते हैं। राहुल कुमार ने 2011 में टीईटी पास किया है। इसके बाद सरकार ने आदेश निकाला था कि शिक्षकों को नियुक्ति से पहले प्रशिक्षण लेना होगा, तो वर्ष 2013 से 15 में उन्होंने प्रशिक्षण लेकर डीएलएड की डिग्री हासिल कर ली। साल 2015 में उन्होंने सीटेट भी पास कर लिया और साल 2017 में उन्होंने बी टीईटी भी पास किया है। राहुल कुमार ने कहा कि मेरे बच्चे मुझसे हमेशा पूछते रहते हैं कि कुछ नौकरी कीजिए। मेरी पत्नी मुझे ताना मारती है कि समाज के लोग मुझे ताना मार रहे हैं। मैं इन सवालों को सुनकर शर्मिंदा हो जाता हूँ। इतनी डिग्री लेने के बाद भी इस उम्मीद में बैठे हैं कि अब सरकार नियुक्ति पत्र देगी। शिक्षक की नौकरी की उम्मीद में कोई दूसरा काम भी नहीं कर पाया। इस तरह धीरे धीरे समय बीतता चला गया। बच्चे अब बड़े हो गए, अब मेरी उम्र नहीं रही कि बाहर जाकर काम करूं। तो फ्रेंड, ये रहा स्टूडेंट, देख सकते हैं कि टीचर जो है लगातार यहाँ पे सब कुछ देने के बाद भी उनको नियुक्ति पत्र नहीं दिया जा रहा है।
तो प्लीज़ आपसे अनुरोध है कि इस वीडियो को इतना शेयर कीजिए कि उन कानों तक पहुंच सके जहां तक इसको पहुंचना चाहिए, ताकि इन लोगों को जल्द से जल्द नियुक्ति पत्र दी जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।